रोड साफ़ हुआ जा रहा है। साफ़ सफाई का मैंने देखा हूँ यहाँ पे, ये कोई कोई एरिया में तो बहुत ज़्यादा ध्यान रख रहे हैं। आज मैंने ब्रेकफास्ट किया नहीं है तो मैं सोच रहा हूँ कहीं बाहर ही जा कर के कहीं ब्रेकफास्ट करूँ। कल बहुत थक गया था, कल करीब मैं दस बारह किलोमीटर वॉक किया हूँ हुआ ही, और वापस आया, अपना passport चेक किया तो देखा कि जो immigration card था पास, जो हमें एक्चुअली जब आप moscow आते मतलब russia आते हैं तो आपको एक immigration card दिया जाता है जो कि हमें आपको संभाल के रखना पड़ता है। तो कल क्या हुआ था, मैं जब हॉस्टल गया था तो हॉस्टल को मैंने अपना passport दिया, उन्होंने immigration card की स्कैन कॉपी की, और इसी दौरान मैं क्या किया, मैं चले गया रूम में, अपने सामान वामान रखा और पैसा वैसा उनको पे कर दिया, सामान रखा, और बाद में मैं उनसे passport उन्होंने मुझे दिया, मैंने भी उठा के passport रख लिया, चेक किया नहीं। फिर हुआ ये कि शाम को जब मैं passport चेक कर रहा था तो मैं देखा उसमें immigration card नहीं है। मैंने तुरंत उन्हें बताया कि मेरे पास immigration card नहीं है हॉस्टल वालों को। तो हॉस्टल वालों ने थोड़ा ढूंढा, इधर उधर नहीं मिला, तो उन्होंने जो स्कैन करके रखा था उसकी एक कॉपी मुझे दे दी और मुझसे कहा है कि ऐसे काफ़ी लोगों के साथ ऐसे खो जाता है, ये स्कैन इमेज है, आप ये एयरपोर्ट में दिखा देंगे तो हो जाएगा। आ, मुझे तो डाउट लगता है कि कुछ हो पाएगा, पर मैं कोशिश करूँगा, अब देखूँगा। स्कैन इमेज तो मतलब तो मैंने ले ली है उसकी, और अभी आठ दस दिन तो अच्छे कटेंगे। अब आखिरी दिन मुझे एयरपोर्ट में इमिग्रेशन वाले क्या करते हैं, मैंने नेट में सर्च किया था कि पचास से हंड्रेड डॉलर फ़ाइन लेंगे, थोड़ा आपको रोक के रखेंगे, तो वो सब चीज़ के लिए तैयार मुझे रहना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ में मैं किसको खोजूँ। मैं इंटरनेट में मैंने सर्च किया कि कहाँ पे इन्फॉर्म करूँ करके, तो उसमें भी लिखा हुआ है कि कोई फॉरेन इमिग्रेशन सर्विसेज वहाँ कहीं कांटेक्ट करने को। मैंने हॉस्टल वालों से पूछा था, हॉस्टल वाले बोले आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप आ, ये एक कॉपी रख लीजिए, एक कॉपी दिखाइए आपके, वो सब डिटेल्स हैं जो कि ओरिजिनल में होती है, और ऐसे कुछ स्कैन करने का कोई स्कैन वो भी नहीं है, बारकोड भी नहीं है, तो कोई दिक्कत जानी नहीं चाहिए आपको। अभी देखता हूँ क्या होता है। प्रॉब्लम तो मुझे लग रही है होने वाली है, पर कितनी होएगी इससे मुझे सीख भी मिलेगी। मुझे तो उसमें ये भी देखा था कि उसमें लिखा था कि आपको फ़ाइन कर सकते हैं, और हो सकता है नेक्स्ट टाइम आप जब वीज़ा लोगे russia का तो हो सकता है आपको वीज़ा नहीं भी मिले।
लिखी तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अब देखते हैं क्या होता है। यहाँ एक चीज़ बढ़िया है, ज़ीब्रा क्रॉसिंग कर पे ही रोड क्रॉस करना है। उस चक्कर में एक चार सौ पाँच सौ मीटर तो ऐसे ही वॉक हो जाता है ज़ीब्रा क्रॉसिंग ढूंढने में। कहीं कहीं जगह तो और भी ज़्यादा डिस्टेंस वॉक करना पड़ता है, ज़ीब्रा क्रॉसिंग ढूंढो फिर वहाँ से वॉक करो। जो आदमी अनफिट नहीं होता है वो भी यहाँ फिट होकर चला जाएगा। मतलब इस टाइप की कंट्रीज़ में जहाँ पर इस टाइप के रूल्स फॉलो करते हैं और इतना डिस्टेंस में सब चीज़ें हैं। अभी मैं जा रहा हूँ डेनिलोव्स्की मार्केट।
डेनिलोव्स्की मार्केट moscow का एक ट्रेंडियस्ट मार्केट है। ये एक ऐसा मार्केट है जहां यहाँ के लोकल मॉस्कोवाइट्स अपनी ग्रोसरी शॉपिंग करते हैं। इस मार्केट तक पहुंचने के लिए मैंने गूगल मैप और यांडेक्स मेट्रो ऐप का सहारा लिया।
एस्केलेटर में हमें जनरली राइट हैंड साइड में ही खड़ा रहना पड़ता है। लेफ्ट हैंड साइड इसलिए रहता है कि किसी को फास्ट जल्दी उतरने का हो तो वो जा सके। हमारे यहाँ जैसे इंडिया में होता है कहीं पे भी खड़े रहो, उस टाइप का नहीं है। एक रूल है, राइट साइड में ही हमें वॉक करना है, मतलब खड़े रहने का है, और लेफ्ट हैंड साइड खाली रखना है ताकि जो फास्ट मूव करे उनके लिए। तो ये है मेरी आज की पहली खोज, डेनिलोव्स्की मार्केट।
पेस्ट्रीज देख के तो मेरे मुंह में पानी ही आ गया था।
पेस्ट्रीज़ के अलावा यहाँ पर अलग अलग कंट्रीज़ की कुजीन्स भी अवेलेबल थी। चूँकि ये मेरा पहला ही दिन था और मैं नहीं चाहता था पहले दिन ही मैं बजट से बाहर जाऊँ, इसलिए मैंने इन सब चीज़ों को सिर्फ देख के ही संतुष्टि ली। ये जो ऑरेंजिश चीज़ आप प्लास्टिक कंटेनर में देख रहे हैं, ये फ़िश एग हैं और ये काफ़ी कॉस्टली होते हैं। इसे केवियर कहा जाता है। वैसे तो मार्केट के बाहर भी सिटिंग अरेंजमेंट था, लेकिन बारिश होने के कारण मुझे मार्केट के अंदर ही बैठना पड़ा। मैंने अस्सी अस्सी रूबल्स की दो स्टफ्ड ब्रेड ली थी। एक में चिकन और चीज़ था, स्टफ्ड था, और दूसरे में मटन स्टफ्ड था। एक बॉटल पानी की भी मैंने ली थी जो कि पचास रूबल की पड़ी थी।
इंडिया वापस आते समय Moscow एयरपोर्ट में इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ने मुझसे immigration card न दिखाने पर क्या किया और क्या पेनल्टी लगाया, यह मैं आपको आने वाले वीडियो में शेयर करूंगा। तब तक के लिए आप मेरे वीडियोस देखते रहें। और हाँ, अगर आपको मेरे एफर्ट्स अच्छे लगें तो मेरे वीडियोस को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके लाइक, सब्सक्राइब और अच्छे कमेंट्स ही मुझे मोटिवेट करेंगे और अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। यह वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।